नमस्कार, मैं हूं तविशी चोपड़ा कालरा और आप देख रहे हैं N27 news. 24 दिसंबर को Mumbai और Mumbai की टीवी इंडस्ट्री के लिए बेहद आम दिन था। तुनिशा शर्मा, जो कि एक टीवी एक्टर थी, उन्होंने अपने मेकअप रूम में फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। तुनिशा शर्मा Suicide case के बीच बॉलीवुड एक्टर Sushant Singh Rajput की मौत के मामले ने भी नया मोड़ ले लिया है। बॉलीवुड एक्टर Sushant Singh Rajput 14 जून 2020 को बांद्रा में अपने फ्लैट में फंदे से लटके हुए मिले थे। इसके बाद मामले में सुशांत की दोस्त रिया चक्रवर्ती पर मौत के लिए उकसाने और प्रॉपर्टी का दुरुपयोग करने का भी आरोप लगा था। सुशांत की मौत से जुड़े ड्रग्स केस में रिया को कुछ दिन तक जेल में भी रहना पड़ा था। अब इस मामले की जांच सीबीआई के पास है। Sushant Singh Rajput की मौत के ढाई साल के बाद cooper hospital के मॉर्चरी के एक कर्मचारी ने चौंकाने वाली बात कही है। जी हां, उनके दावे से हिंदुस्तान में एक बार फिर से खलबली मच गई है। Cooper hospital के मॉर्चरी के सर्वेंट roop kummarshah ने चौंकाने वाला दावा किया है। सोमवार को उन्होंने दावा किया कि एक्टर ने Suicide नहीं बल्कि उनकी हत्या हुई थी।
मैं एक दो तीन चैनल को मैंने दो चैनल को मैंने अपना पेस्ट दिया है और अभी इसलिए बोल रहा हूँ कि मैं चौदह पंद्रह तारीख को ड्यूटी पे था, मैं काम कर रहा था। उस टाइम में एक बॉडी वीआईपी आई है। अभी वीआईपी बॉडी आई है तो पुलिस लोग भी ज़्यादा सब लोग आए थे, आते थे और आए थे। हम लोग कौन तो भी वीआईपी मतलब कोई तो होएगा ऐसा सोच के हमें हम हमारा काम चालू करने के बाद उनका नंबर ग्यारह बारह बजे आया रात में। उसके बाद हमने वो कपड़ा बिपड़ा खोलने के बाद देखा तो मतलब देखा मतलब हमको जब खोलने के टाइम ही मालूम पड़ा कि भाई ये sushant singh rajput की बॉडी है। तो हम बॉडी खोलने के बाद देखा तो थोड़ा अलग दिखा, क्योंकि Suicide और मतलब Suicide में और वो जो बॉडी देखने के बाद वो जो ये करते हैं हम लोग डिस्कस, उसमें हमारा थोड़ा बातचीत होने के बाद मालूम पड़ा कि भाई ये Suicide है। मैं सर से बात करने गया, भाई सर ये जरा अलग केस दिख रहा है, क्योंकि मेरे को अभी अट्ठाईस साल का मेरे को तजुर्बा ऐसा ही कि मैं पचास साठ हजार बॉडी कर चुका हूँ, तो इस सबसे मैं बात करने गया तो साहब बोले अपन बाद में डिस्कस करेंगे, यानी थोड़ा ऐसा इग्नोर किया मैं।
अब इस सनसनीखेज दावे के बाद तमाम फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स ने साजिश रचने वालों पर गुस्सा जाहिर किया है, जिसमें कहा गया है कि कर्मचारी इतने जानकार हैं तो डॉक्टर और उनकी डिग्री किस काम की है। एक्टर की मौत को दो साल हो चुके हैं। roopkummarshah ने आरोप लगाया कि sushant singh rajput के शरीर और गर्दन पर ऐसे कई निशान थे और कोई भी इस बात को आसानी से देखकर कह सकता है कि सुशांत का Murder हुआ था, ना कि सुशांत ने Suicide किया था।
roop kumar shah ने ये बात बताई कि जब Hospital में एक्टर sushant singh rajput की बॉडी आई थी तब वो ड्यूटी पर थे। उन्होंने जब बॉडी देखी तो उन्हें गले पर हैंगिंग का मार्क दिखा, लेकिन वो Suicide जैसा नहीं लग रहा था। उनके मुताबिक वो ऐसा मार्क था जिसे खींचे जाने के बाद कोई तड़पता है और उसे निशान बन जाता है। उसके अलावा उनको पैर और हाथ और बॉडी के अलावा अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग तरीके के निशान दिखाई दिए। एक्टर को मारने का ढंग एकदम अलग था, उन्हें वो निशान फ्रैक्चर जैसा लगा था। मॉर्चरी सर्वेंट रूप कुमार सिंह ने साथ ही ये भी बताया कि उनके पास 28 साल का तजुर्बा है और वो अपने करियर में 50 से 60 हजार बॉडीज देख चुके हैं। तो सुशांत सिंह की बॉडी आने पर जब उन्होंने अपने सीनियर से बात करनी चाहिए तो उनके बॉस ने इस बात को टाल दिया और उनकी बात को नजरअंदाज कर दिया।
मतलब मैं, मैं जब बॉडी ऑब्जर्वेशन किया या देखने के बाद ये जो गले का मार्किंग जो रहता है, हैंगिंग यानी जो बोलते हैं Suicide के टाइम जो रैंक रहता है, वो Suicide के जैसा नहीं लग रहा था। जैसा ऐसा अलग से एक ऐसा दबा, मतलब ऐसा क्या बोलते हैं आप हिंदी में, ऐसा खिंचाव के करने के बाद कैसा पकड़ के तड़पने के वक्त छूटता है करता है, ऐसा मार्किंग दो तीन था। और दूसरा मेरे को अलग अलग ढंग से मतलब पैर में, हाथ में, मतलब बॉडी में मार मार कैसा, अभी देखो अभी मारते वक्त तो उसको को कुछ कैसे मारा है वो मैं बता नहीं सकता। वो मार लगेला अलग ढंग के था, हमने जब देखा तो वो फ्रैक्चर के माफिक था।
Cooper hospital के मॉर्चरी सर्वेंट roop kumar shah के इस बयान के बाद एक्सपर्ट्स का कहना है कि अगर एक मॉर्चरी कर्मचारी हत्या या आत्महत्या की पहचान कर सकता है तो डॉक्टर या उनकी डिग्री किस काम की। डॉक्टरों को गलत दिखाना बेहद गलत है और इस तरह की चीजों को रोकने की जरूरत है। आपको बता दें, सुशांत की मौत के बाद से उनकी बहनें उनको इंसाफ दिलाने के लिए लगातार आगे आती रही हैं। उनकी बहन श्वेता ने भाई सुशांत को इंसाफ दिलाने के लिए एक लंबी लड़ाई तक लड़ी, जो अब तक जारी भी है। इस केस में सुशांत के लिए इंसाफ की उम्मीद ना के बराबर नजर आ रही थी, लेकिन roop kumar shah के दावे के बाद इस उम्मीद की किरण जागी है कि शायद अब सुशांत को इंसाफ मिल सके। वहीं जब से रूप कुमार ने यह बयान दिया है कि सुशांत का Murder हुआ था, उसके बाद से सुशांत की बहन श्वेता ने ट्वीट कर कर Cooper Hospital के मॉर्चरी सर्वेंट की सुरक्षा सुनिश्चित कराने की अपील की है। उन्होंने ये भी लिखा कि हमें ये सुनिश्चित करना होगा कि roop kumar shah की सुरक्षा सुनिश्चित हो। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए N27 news।
आप देख रहे हैं N27 news, पकड़ हर खबर पर।